So hello everyone, welcome back to another new video. आज के इस वीडियो पे मैं आप लोगों को pi network के काफ़ी सारे लेटेस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट्स के बारे में बताने वाला हूं, जो कि ऑफिशियली pi network के तरफ से आया हुआ है। अभी अगर आप लोग pi network के एप्लीकेशन को ओपन करते हो तो कुछ इस तरीके से अपडेट आपको शो होते हैं pi network K Y C F A Q का। ठीक है, जैसे आप K Y C F A Q पे क्लिक करोगे यहाँ पे काफ़ी सारे चीज़ों के बारे में बताया गया है। यहाँ पे सबसे पहले kyc slot के बारे में बताया गया है कि कौन से टाइप के लोग हैं जिनको अभी तक kyc slot नहीं मिले हैं, और अगर आपको भी kyc slot नहीं मिले तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा। सेकेंडली यहाँ पे बताया गया है कि अगर आपका kyc pi browser पे पास शो हो रहा है लेकिन मेननेट चेकलिस्ट पे नंबर सिक्स स्टेप कंप्लीट नहीं हो रहे तो वो कब तक कंप्लीट हो जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे बताया गया है कि अगर आपका kyc कंप्लीट हो चुका है लेकिन आपका माइन किया हुआ pi आपके वॉलेट पे ट्रांसफर नहीं हुआ है तो वो कब तक हो जाएगा, उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा। And last name change appeal के बारे में भी इंपॉर्टेंट अपडेट शेयर किए गए हैं pi कोर टीम के द्वारा। और ये सभी टॉपिक छोड़ के और भी कुछ इंपॉर्टेंट चीजों के बारे में बताया गया है जो कि आप लोग इस वीडियो पे जानने वाले हो। सो वीडियो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, बिना स्किप करे अंत तक जरूर देखना। चलिए आज के इस इंपॉर्टेंट वीडियो को करते हैं स्टार्ट। ओके, तो सबसे पहले बात करते हैं kyc slot के बारे में। तो देखिए अभी जो है सभी के लिए kyc ओपन हो चुका है। सिंपली आपको pi ब्राउजर एप्लीकेशन को ओपन करना है और उसके बाद K Y C dot pi के ऑप्शन पे जाना है, तो वहां से जाके आप अपने kyc को कंप्लीट कर सकते हो। लेकिन बहुत सारे लोगों को अभी तक kyc slot नहीं मिले हैं, तो क्या रीजन हो सकता है कि अभी तक आपको kyc slot नहीं मिला होगा? तो इसका दो रीजन इस आर्टिकल पे pi कोर टीम ने बताया। सबसे पहला कि अगर आपका अकाउंट न्यूली क्रिएटेड है, यानी कि अगर 30 डेज भी नहीं हुआ है आपके अकाउंट का तो आपको नहीं मिला होगा। बेसिकली आपको 30 डेज तक माइन करना है, उसके बाद आपको kyc slot मिल जाएगा। और अगर आप 30 डेज से भी ज़्यादा टाइम से माइन कर रहे हो फिर भी स्लॉट अगर आपको नहीं मिला होगा तो आपका अकाउंट जो है वो फेक अकाउंट पे सरेंडर किया गया है, या फिर आपने pi network के किसी भी पॉलिसी को वायलेट किया है। ये दो रीज़न उन्होंने बताया जिसके वजह से आपको kyc slot नहीं मिला होगा। लेकिन अगर आपको लगता है कि आपका अकाउंट रियल है, आप एक रियल pi माइनर हो, आपने कोई भी गलती नहीं किया है, कोई भी पॉलिसी को वायलेट नहीं किया है, तो इसका सोल्यूशन भी pi कोर टीम ने दिया है। बेसिकली इसके लिए उन्होंने जो है एक गूगल फॉर्म रिलीज़ किया है जहाँ पे आपको बेसिक कुछ अपने डिटेल्स को फिल करना है और सबमिट पे क्लिक करना है। ठीक है, किस तरीके से ये फॉर्म को आपको फिल करना है Step by step, इसके लिए मैंने एक वीडियो ऑलरेडी बना रखा है। नीचे डिस्क्रिप्शन पे सबसे पहले वो वीडियो का लिंक आपको मिल जाएगा, वो वीडियो जरूर देख के वो फॉर्म को फिल कर दीजिए, तो डेफिनेटली आपको kyc के लिए स्लॉट मिल जाएगा अगर आपका अकाउंट रियल होंगे तो। ओके, तो अभी बात करते हैं दूसरे अपडेट के बारे में जो कि है kyc slot popup notification. तो पहले जब हम kyc के लिए एलिजिबल होते थे तो माइन करने के बाद ही हमें kyc का पॉपअप आ जाता है। सिंपली वहाँ पे गो टू kyc के ऑप्शन पे जाके हम अपने kyc को कंप्लीट कर सकते हैं। लेकिन अभी kyc के सॉफ्टवेयर को अपडेट किया गया है, अभी आपको पॉपअप नोटिफिकेशन की कोई भी ज़रूरत नहीं है। आप डायरेक्टली pi ब्राउज़र एप्लीकेशन पे जाके K Y C dot pi के ऑप्शन पे क्लिक करके अपने kyc को कंप्लीट कर सकते हो।
लेकिन जिनके रेफरल लिंक से आप ज्वाइन हुए हो वो अगर आपको रिमाइंड कराता है KYC के लिए तो ऊपर आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा रिमाइंडर का, तो वहाँ से जाके भी आप अपने KYC को कंप्लीट कर सकते हो। बात करते हैं नेक्स्ट अपडेट के बारे में, तो यहाँ पे बताया गया कि अभी जो है pi kyc सभी के लिए ओपन हो चुका है, तो किस तरीके से हमें KYC के लिए अप्लाई करना है। तो देखो बहुत सिंपल है, मैंने पहले भी बता दिया आप लोगों को, pi ब्राउजर पर जाना है, K Y C dot pi के ऑप्शन पे जाने के बाद आपको अपने KYC को कंप्लीट करना है। अभी के टाइम पे किस तरीके से आपको अपने KYC complete करना है, इसका Step by step video मैंने ऑलरेडी बना रखा है। नीचे डिस्क्रिप्शन पे आपको pi network के kyc verification का वीडियो मिल जाएगा, ऊपर आई बटन पे भी आपको लिंक शो हो रहा होगा, तो वो वीडियो आप लोग देख सकते हो और आसानी से अपने KYC को कंप्लीट कर सकते हो। बात करते हैं नेक्स्ट अपडेट के बारे में जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो वो है KYC टेंटेटिव अप्रूवल। अभी इसका मतलब क्या होता है, क्यों इसको पास करना जरूरी है, कितना टाइम लगता है, और pi ब्राउजर में KYC स्टेटस पर अगर टेंटेटिव अप्रूवल शो हो रहा है तो क्या इसका मतलब KYC सक्सेसफुली कंप्लीट हो चुका है या नहीं, इसके बारे में आप लोग जानने वाले हो। तो देखिए टेंटेटिव अप्रूवल जो है वो फुल KYC अप्रूवल का इक्वल नहीं है। अगर आपके KYC स्टेटस में टेंटेटिव अप्रूवल शो हो रहा है, इसका मतलब है कि और भी एडिशनल चेक्स है जो कंप्लीट होंगे, उसके बाद आपका जो है KYC सक्सेसफुली कंप्लीट होगा। जब आपके KYC स्टेटस पे KYC पास लिखा हुआ रहेगा, जो कि स्क्रीन पे आप लोग देख सकते हो, अगर ऐसा लिखा हुआ रहता तो आप समझ जाना कि आपका KYC सक्सेसफुली कंप्लीट हो चुका है। और जब आपका KYC स्टेटस पास्ट शो होगा उसके बाद ही मेन नेट चेकलिस्ट के नंबर सिक्स स्टेप जो कंप्लीट होने वाले हैं, और नंबर सिक्स स्टेप कंप्लीट होने के बाद ही आपका माइन किया हुआ pi आपके वॉलेट पे माइग्रेट किया जाएगा। अभी आप में से बहुत सारे लोगों का मन पे ये सवाल आ रहा होगा कि कितना टाइम लगता है टेंटेटिव अप्रूवल से पास्ट होने में, तो इसके बारे में भी pi कोर टीम ने बताया है। तो ये डिपेंड करता है इंडिविजुअल केस के ऊपर, जैसे कि जिस टाइम पे आप KYC कंप्लीट किए हो उस टाइम पे KYC कंप्लीट करने का वॉल्यूम कितना है, मतलब कितने लोगों ने जो है KYC कंप्लीट किया है, और इसके साथ साथ वैलिडेटर्स और एप्लीकेशन का कम्प्लेक्सिटी पे भी डिपेंड करता है। और जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि टेंटेटिव अप्रूवल शो हो रहा है, इसका मतलब और भी एडिशनल चेक होना बाकी है जो कि वैलिडेटर्स के द्वारा किए जाते हैं। तो जैसे ही वो चेक्स कंप्लीट होते हैं आपका KYC पास्ट नजर आएगा। नेक्स्ट यहाँ पे बताया गया है कि अगर आपका KYC status tentative approval show हो रहा है, क्या मेननेट माइग्रेशन हो सकता है या नहीं, यानी कि आपका माइन किया हुआ pi आपके वॉलेट पे ट्रांसफर हो सकता है या नहीं। तो इसके आंसर पे उन्होंने बताया कि नहीं, आपको जो है फुल्ली KYC पास्ट होना जरूरी है, उसके बाद ही आप अपने मेन नेट पे माइग्रेट कर पाओगे। उसके बाद यहाँ पे बताया गया है कि अगर आपने KYC एप्लीकेशन सबमिट किया है तो किस तरीके का स्क्रीन आपको शो होगा, यानी कि KYC स्टेटस पे आपको क्या-क्या शो हो सकता है। तो सबसे पहले यहाँ पे रिव्यू इन प्रोग्रेस का मैसेज शो हो सकता है, ठीक है। अगर एप्लीकेशन आपका अप्रूव नहीं हुआ है तो ये चीज़ आपको शो होगा। दूसरा यहाँ पे आपको टेंटेटिव अप्रूवल शो हो सकता है, यानी कि इसका मतलब है वैलिडेटर्स के द्वारा एक्सेप्ट किया गया है लेकिन एडिशनल चेक्स बाकी है। तो आपका KYC स्टेटस में टेंटेटिव अप्रूवल शो होगा, और अगर आपका KYC में पास्ट शो हो रहा है यानी कि आपका KYC सक्सेसफुली कंप्लीट हो चुका है। नेक्स्ट अपडेट पे आपको बताया गया है कि अगर आपने KYC प्रोसेस सही तरीके से कंप्लीट किया है और कोई भी नेम चेंज अपील के लिए अप्लाई नहीं किया होगा तो आपका KYC रिजल्ट पंद्रह मिनट के अंदर ही आपको अप्रूवल शो होगा। बात करते हैं अभी नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट के बारे में, जो कि नेम चेंज अपील को लेकर के है। तो अगर आपने नेम चेंज के लिए अप्लाई किया है तो वो कितने टाइम तक अप्रूव हो सकता है, इसके बारे में अभी आप लोग जानने वाले हो। तो देखिए, नेम चेंज का जो अप्रूवल है वो मशीन ऑटोमेशन के द्वारा किए जाते हैं या फिर ह्यूमन वैलिडेटर्स के भी द्वारा किए जाते हैं। तो मशीन ऑटोमेशन के द्वारा आपके नेम अपडेट होना ये ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है, लेकिन ह्यूमन वैलिडेटर्स के द्वारा इसका रिजॉल्व करना अभी तक स्टार्ट नहीं हुआ है। और यहाँ पे बताया गया है इस साल के क्वार्टर टू में वैलिडेटर्स जो है नेम चेंज अपील को रिव्यू कर पाएंगे। एंड यहाँ पे एक चीज़ अच्छे तरीके से समझना, अगर आपने नेम चेंज के लिए अप्लाई किया है और अगर आपका करेक्ट नेम अपडेट नहीं हुआ उसके बावजूद भी आप KYC कंप्लीट कर लेते हो तो आपका KYC जो है चांसेस है पेंडिंग पे चले जाए, क्योंकि तब आपका डॉक्यूमेंट का नाम अलग रहेगा, आपके पाई अकाउंट का नाम अलग रहेगा, ऐसे में नेम वेरीफाई नहीं हो पाएगा और आपका KYC pending रहेगा। तो ये गलती मत करना, नेम चेंज अपील के लिए अगर अप्लाई किया है तो अगर सही तरीके से नेम आपका अपडेट हो जाता है उसके बाद ही KYC के लिए अप्लाई करना। ओके, तो दस नंबर पॉइंट पे कोर टीम ने बताया अगर आपका KYC जो है अप्रूव हो चुका है यानी कि पास नजर आ रहा है, लेकिन आपका मेन नेट चेकलिस्ट पे नंबर सिक्स स्टेप कंप्लीट नहीं हुआ तो किस तरीके से आप माइग्रेशन कंप्लीट कर सकते हो।
हो।
मैंने पिछले वीडियो पे भी इसके बारे में डिस्कस किया है। ऐसा अगर हो रहा है इसका मतलब ये एक ग्लिच है और पाई टीम को इसके बारे में पता भी है और इस साल के क्वार्टर टू सीजन पे जो है मेन नेट चेकलिस्ट के डाटा सिंक्रोनाइजेशन के ऊपर वो काम भी करने वाले हैं। तो टेंशन लेने की कोई भी जरूरत नहीं है। ऐसा इशू आपका भी अगर हो रहा है तो डेफिनेटली उसका सोल्यूशन किया जाएगा पाई कोर टीम के द्वारा। एंड लास्ट पॉइंट पे उन्होंने बताया है कि KYC करना क्यों जरूरी है मेन नेट माइग्रेशन के लिए। इसका आंसर सिंपल सा है कि फेक अकाउंट को प्रिवेंट किया जाए। पाई कोर टीम भी ये चाहते हैं कि जितने भी लोग मेहनत से अपना पाई माइन कर रहे हैं डे बाय डे, उन लोगों का ही KYC जो है कंप्लीट होना चाहिए, उनका ही मेन नेट माइग्रेशन कंप्लीट होना चाहिए। आने वाले टाइम पे जब भी Pi network का ओपन मेन नेट लॉन्च हो जाएगा या किसी भी एक्सचेंज पे लिस्ट होगा, तब आसानी से वो अपने माइन किए हुए पाई को वो पर्टिकुलर एक्सचेंज पे ट्रांसफर करके उसके बाद सेल करके विड्रॉ भी कर सकते हैं और ये होना भी काफ़ी ज़रूरी है।
हैं।
तो आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ ये पूरा वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहा होगा। अगर हेल्पफुल लगता है एक लाइक जरूर कर देना और कुछ भी जानकारी आपको चाहिए तो कमेंट पे पूछ सकते हो, मैं उसका रिप्लाई जरूर करूंगा। और Pi network के बारे में मैंने सभी टाइप के वीडियो बना रखा है इसी चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन पे। Pi network के प्लेलिस्ट को आप ओपन करोगे तो सभी टाइप के वीडियो आपको मिल जाएगा। ऑल्सो स्क्रीन पर भी Pi network का प्लेलिस्ट आपको शो हो रहा है, वहाँ से भी जाके आप किसी भी टाइप के वीडियो को देख सकते हो जिसका आपका जरूरत है। तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पे एंड कर देते हैं। मिलते हैं आप लोगों से बहुत जल्द नेक्स्ट और एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ।